Amar, happy birthday to you.
Oh, give me my money.
सबसे पहले आई थी।
अस्सलामुअलैकुम and welcome back to my channel Areeba Meer. अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर दीजिए और नीचे दिए गए बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। आज हम बात करेंगे पाकिस्तानी ड्रामास की मारूफ अदाकारा अमर ख़ान के बारे में, जिन्होंने अपनी बेहतरीन अदाकारी से दिलों में जगह बनाई। अमर ख़ान ने अपनी फ़नी सलाहियतों से न सिर्फ टेलीविज़न बल्कि फ़िल्म इंडस्ट्री में भी कामयाबी हासिल की। उनका मशहूर ड्रामा दिल गुमशुदा, जहां उन्होंने अपने किरदारों में हकीकत का रंग भरा। आज की वीडियो में हम आपको दिखाएंगे कि किस तरह अमर ख़ान ने अपनी सालगिरह की तकरीब मनाई और उस तकरीब में कौन कौन सी मशहूर शख्सियात शामिल थीं। तो चलें इस हसीन तकरीब का जायज़ा लेते हैं। अमर ख़ान की सालगिरह की तकरीब का आगाज़ हुआ उनकी दिलकश एंट्री के साथ, जहां वो हमेशा की तरह खूबसूरत नज़र आईं। उनके इस ख़ास दिन को और भी यादगार बनाने के लिए उनके करीबी दोस्त और फैमिली मेम्बर्स मौजूद थे। तकरीब में पाकिस्तानी इंडस्ट्री के मशहूर अदाकार मुनीब बट और उनकी बीवी aimankhan भी शामिल थी। दोनों की जोड़ी हमेशा की तरह तकरीब में सबकी तवज्जो का मरकज़ थी और उन्होंने अमर ख़ान के साथ खूबसूरत लम्हात भी शेयर किए। minalkhan, सबूर अली और अली अंसारी जो अपने दोस्ती और स्टाइल के हवाले से जाने जाते हैं, वो भी इस तकरीब का हिस्सा बने। अदाकारों ने तकरीब में भरपूर एंजॉय किया और अमर ख़ान को खूब दुआएं दी। किंज़ा हाशमी जो अपनी मासूम मुस्कुराहट और ज़बरदस्त अदाकारी की वजह से जानी जाती हैं, उन्होंने भी अमर ख़ान की सालगिरह में शिरकत की। किंज़ा हाशमी की एंट्री ने तकरीब को और भी खूबसूरत बना दिया। तो नाज़रीन, ये थी अमर ख़ान की सालगिरह की खूबसूरत तकरीब जिसमें उनके करीबी दोस्त और मशहूर शख्सियात ने शिरकत की और इस लम्हे को यादगार बनाया। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट में अपनी राय का इजहार ज़रूर दीजिएगा कि पार्टी में सबसे प्यारा कौन लग रहा था, और वीडियो को शेयर करना मत भूलिएगा। अगली वीडियो तक अपना ख्याल रखिए। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।